Welcome back friends. अगर किडनी स्टोन का दर्द हो तो क्या करें, आइए इस टॉपिक को आगे समझते हैं। सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि हम किडनी स्टोन के दर्द को कैसे पहचानें। अगर आपको पता है कि राइट या लेफ़्ट किडनी में स्टोन है और उसी तरफ दर्द हो रहा है, तो हम ये समझ सकते हैं कि ये दर्द किडनी स्टोन से हो सकता है। पर अगर आपको अचानक से कोई दर्द उठता है, नया दर्द उठता है, तो हम कैसे पहचानेंगे कि ये किडनी स्टोन से रिलेटेड है? किडनी स्टोन का दर्द इस बात पर डिपेंड करता है कि किडनी स्टोन की लोकेशन क्या है। अगर ये स्टोन किडनी के किसी कॉर्नर में पड़ा हुआ है, पेशाब में रुकावट नहीं कर रहा है, तो इसका जो दर्द होता है यूजुअली मामूली माइल्ड पेन होता है। आपके साइड में या बैक में, लेफ़्ट या राइट साइड में वो दर्द महसूस हो सकता है। यही स्टोन अगर किडनी से मूव करके ureter में आ जाता है, जो कि यूरिन ड्रेन करने का पाइप है, तो ये पेन बैक से ट्रैवल करता हुआ फ्रंट को आ सकता है और नीचे वाले एरिया में ट्रैवल कर सकता है। ये दर्द अगर पाइप में स्टोन फंसा हुआ है तो तीव्र हो सकता है, जिसे हम कोलिकी पेन कहते हैं। इसके कारण यूरिन रुकने के कारण किडनी में सूजन आ सकती है, जिससे उल्टियाँ भी हो सकती हैं। तो अगर आपको साइड में पेन है जो कि सामने ट्रैवल कर रहा है और साथ में जी मिचला रहा है या उल्टियाँ आ रही हैं, तो वो एक किडनी स्टोन का पेन हो सकता है। अगर यही स्टोन ट्रैवल करके पाइप में नीचे की तरफ चला जाता है bladder के पास, तब आपको यूरिन की प्रॉब्लम भी हो सकती है, यूरिन पास करने में दिक्कत हो सकती है। यूरिन बार बार आना, यूरिन में जलन होना, यूरिन में छोटा मोटा ब्लड आना, ये सारी दिक्कतें तब हो सकती हैं जब स्टोन नीचे पहुंच चुका है। अगर यही स्टोन पाइप से नीचे निकल के आपके bladder में पहुंच गया है तो यूरिन रुक भी सकता है।
यदि आप इस तरह ही हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें ये चैनल the healthcare today और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
ये आम कॉमन प्रेजेंटेशन है किडनी स्टोन्स की। अब हमें ये समझना होगा कि वार्निंग साइंस क्या हैं। किडनी स्टोन अगर आपके पाइप में यूरिन को रोक रहा है, यूरिन के फ्लो को रोक रहा है, तो जो यूरिन इकट्ठा हो चुका है किडनी में, उसके कारण गुर्दे में सूजन आ सकती है और ये रुका हुआ यूरिन इन्फेक्ट हो सकता है। तो अगर आपको फीवर आता है या बुखार के साथ ठंड लगती है, कपकपी आती है, तो ये साइन है कि आपके you, urine में जो रुका हुआ है इन्फेक्शन बन चुका है, जो कि डेंजरस हो सकता है। तो आपको अगर दर्द के साथ फीवर है तो this is a warning sign. अगर आपको दर्द के साथ वॉमिटिंग अत्यधिक हो रही है, आप खाना पीना नहीं खा पा रहे हैं, दवाई नहीं ले पा रहे हैं, ये भी एक वार्निंग साइन है कि स्टोन आपके पाइप में बुरी तरह फंस गया है और अब आपको अर्जेंट मेडिकल अटेंशन की ज़रूरत है।
तो ये दो मेन वार्निंग साइंस हैं। इसके बाद अत्यधिक पेन भी ऐसी चीज़ है जिसके लिए आपको हॉस्पिटल जाना पड़ सकता है। अब आते हैं कि अगर आपको दर्द स्टार्ट हो गया है तो करें क्या। सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आपको अपना हाइड्रेशन मेंटेन करना है, पानी या फ्लूइड्स अच्छे से लेते रहना है। दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि सेल्फ मेडिकेशन ना करें। बेस्ट यही है कि अगर आपको पेन है तो आप नियर बाय यूरोलॉजिस्ट को विज़िट करें और उससे अपनी सिचुएशन समझें, क्योंकि ये छोटे स्टोन भी कभी-कभी क्रिटिकल हो सकते हैं, सिचुएशन ख़राब हो सकती है। तो यूरोलॉजिस्ट के साथ एक बार कंसल्ट करके पेन किलर या मेडिकल थेरेपी जो भी है वो आप स्टार्ट कर सकते हैं। अगर पेन बहुत ज़्यादा है, सहन से बाहर हो रहा है और आपको दूसरी कोई और दवाइयाँ नहीं चल रही हैं, तो एक जो रूटीन पेन किलर है पैरासीटामोल, वो बड़ी सेफ़ होती है, वो ली जा सकती है। But it is not a replacement for a urologist consultation. So अगर इस तरह का कोई भी पेन है तो आप सबसे पहले एक यूरोलॉजिस्ट से कंसल्ट करें और जो आपका यूरोलॉजिस्ट आपको सजेस्ट करते हैं उसको आप फॉलो करें। कुछ टेस्ट होंगे, आपको शायद टेस्ट कराने पड़ेंगे, जो मेडिकेशंस हैं वो मेडिकेशंस लेनी पड़ेंगी और मोस्टली छोटे स्टोन्स मेडिकेशन से निकल जाते हैं।